Hello guys, welcome back to our YouTube channel which is Exam Maniacs. My name is Riya Singh और आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि SBI PO की नोटिफिकेशन आउट हो चुकी है, उस बारे में आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं वीडियो में। फॉर्म फिलअप के बारे में भी मैं आपको बताने वाली हूँ, तो वीडियो को एंड तक देखना। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जिन्होंने भी मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए फॉर मोर न्यू अपडेट्स। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
notification की स्टार्टिंग डेट जो है उस बारे में मैं आपको बताती हूँ। नोटिफिकेशन की आज से आप लोग एप्लीकेशन भर सकते हो और जो लास्ट डेट होगा एप्लीकेशन का वो 12 अक्टूबर का होने वाला। आपको 20 दिन, टोटली 20 दिन मिल रहे हैं एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने के लिए। अब मैं थोड़ा डेट्स के बारे में आपको बता देती हूँ। जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का डेट है, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया है, वो आज से आप लोग अप्लाई कर सकते हो, अप्लाई करना स्टार्ट कर दो आज से। और लास्ट डेट है वो 12 अक्टूबर का है, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हो जो ऑनलाइन प्री एग्जामिनेशन का डेट है 17, 18, 19, 20 दिसंबर 2022 का रहेगा। Declaration of result of pre examination December 2022 या फिर जनवरी 2023 में आएगा। मतलब डेट डिक्लेयर नहीं किया है, इस महीने तक आने वाला है, ठीक है। जब भी डेट का डिक्लेरेशन हो जाएगा तो आपको मैं इन्फॉर्म कर दूंगी। अब देखो मेंस का भी वही है, मेंस के बारे में जो बताया है जनवरी में या फरवरी में आने वाला है। रिजल्ट जो रहेगा मेंस का वो भी फरवरी में ही आएगा, डेट नहीं दिया है, मतलब मेजरमेंट एक लगा लो कि जनवरी फरवरी होने वाला है, ठीक है। अब मैं आपको बताती हूँ वैकेंसीज के बारे में। तो टोटल वैकेंसीज जो आई है आपकी 1673 है, जिसमें रेगुलर वैकेंसी है और बैकलॉग वैकेंसी है। एससी की 240 रेगुलर वैकेंसीज आई है और बैकलॉग वैकेंसीज कितनी, 30 वैकेंसीज आई है। टोटल 270 एससी के लिए है और एसटी के लिए रेगुलर 120 है और 11 बैकलॉग वैकेंसी है। टोटल 131 वैकेंसीज है। ओबीसी की 464 है। और जैसा कि आप लोग देख सकते हो वो पूरा ओवरऑल वैकेंसीज के बारे में आपको दिया गया है, ध्यान से आप लोग एक बार गो थ्रू कर लीजिए वैकेंसीज के बारे में भी। अब मैं बात करती हूँ age limit के बारे में, देख लीजिए यहाँ पे age limit के बारे में दिया गया है नॉट बिलो 21 ईयर्स और नॉट अबव 30 ईयर्स। और यहाँ पे आपका बॉर्न ईयर के बारे में भी बताया गया है, तो वो भी आप लोग ध्यान से देख लेना एक बार। अब थोड़ा रिलैक्सेशन के बारे में भी देख लीजिए एक बार। जो शेड्यूल कास्ट का होगा एज रिलैक्सेशन 5 इयर्स का होगा, ओबीसी का 3 इयर्स का होने वाला है, यानी कि ओबीसी का 3 इयर्स का बताया है।
अब बात करते हैं डिसेबिलिटीज़ का, जो P W D S C S T का रहेगा वो 15 इयर्स का है, ओ बी सी का 13 इयर्स का, जनरल और ई डब्ल्यू एस का 10 इयर्स का रहेगा, ठीक है। तो एज रिलैक्सेशन भी है, दिया गया है नोटिफिकेशन में, जैसा कि स्क्रीन पे तुम लोग देख सकते हो, ध्यान से गो थ्रू करना। और अगर आपको कुछ भी इन हाउ नहीं समझ में आ रहा है तो तुम लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, ठीक है। अब मैं आपको बताती हूँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में मैं आपको नॉर्मली बता देती हूँ कि आपका मिनिमम ग्रेजुएशन कंप्लीट चाहिए, या फिर अगर आप अपीयर कर रहे हो तो भी आप लोग एप्लीकेशन भर सकते हो, एग्जामिनेशन के लिए एप्लीकेबल हो। लेकिन आपका जो रिजल्ट होगा उस बारे में देख लीजिए, आपका रिजल्ट होना चाहिए एज ऑन 31 दिसंबर 2022, इस डेट तक आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए। अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो सिलेक्शन प्रोसेस में आपका पहला आपका प्री एग्जामिनेशन होने वाला है, मेंस होने वाला है, फिर आपका थर्ड जो स्टेज रहेगा वो साइकोमेट्रिक टेस्ट होने वाला है। तो पहले मैं आपको प्री एग्जामिनेशन का जो एग्जाम पैटर्न है, क्वेश्चंस वगैरह कितने मार्क्स के आने वाले हैं उस बारे में देख लो आप लोग। तो आपका जो इंग्लिश लैंग्वेज रहेगा उसके लिए थर्टी नंबर ऑफ क्वेश्चंस आने वाले हैं, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का थर्टी फाइव, रीजनिंग एबिलिटी का thirty five number of question, total आपको हंड्रेड क्वेश्चंस आने वाले हैं और हंड्रेड मार्क्स के रहेंगे, ठीक है। तो टोटल आपका जो पेपर होगा वो पूरा एक घंटे का होने वाला है। और मैं आपको एवरी टाइम जो बताती हूँ नेगेटिव मार्किंग के बारे में, तो नेगेटिव मार्किंग को अवॉइड करो आप लोग, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करो ताकि आपका नेगेटिव मार्किंग ना हो पेपर में, ठीक है। अब सेकंड पेज के बारे में बताती हूँ। सेकंड जो रहेगा आपका मेन एग्जामिनेशन, उस बारे में मैं आपको बताती हूँ। तो मेन एग्जामिनेशन का जो एग्जाम पैटर्न है आप लोग देख सकते हो स्क्रीन पे, नोटिफिकेशन में ऑलरेडी दिया है, देख लो, मैं आपको एक बार एक्सप्लेन भी कर देती हूँ। रीजनिंग का जो रहेगा वो नंबर ऑफ क्वेश्चन 40 आएगा, मार्क्स 50 रहेंगे, ड्यूरेशन आपको 50 मिनट्स मिलने वाले हैं। और डेटा एनालिसिस का भी वही रहेगा, नंबर ऑफ क्वेश्चन 30, मार्क्स आपको 50 रहेंगे और 45 मिनट ड्यूरेशन मिलेगा पेपर को सॉल्व करने के लिए। जनरल इकोनॉमिक बैंकिंग अवेयरनेस का जो रहेगा number of questions 50, marks 60, 45 minutes duration है पेपर को सॉल्व करने के लिए। इंग्लिश के लिए जो रहेगा नंबर ऑफ क्वेश्चन 35, मार्क्स आपको 40 और 40 मिनट्स आपको मिलेंगे पेपर को सॉल्व करने के लिए। तो ओवरऑल आपका 155 नंबर ऑफ क्वेश्चंस रहेंगे, 200 मार्क्स रहेगा और 3 आवर्स का पेपर रहने वाला है। और सेकंड आपका जो रहेगा, सेकंड आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर भी होने वाला है इंग्लिश लैंग्वेज का, नंबर ऑफ क्वेश्चंस 2 आने वाले हैं, 50 मार्क्स का रहेगा और आपको आधा घंटा मिलेगा पेपर को सॉल्व करने के लिए। 250 ग्रैंड टोटल जो रहेगा, मतलब ऑल ओवर आपका जो पेपर रहेगा मेंस का 250 मार्क्स का आने वाला है। अब थ्री पेज थ्री के बारे में बात करती हूँ, जो आपका साइकोमेट्रिक टेस्ट होने वाला है उस बारे में मैं आपको बताती हूँ। मेन जो आपका रहेगा लास्ट तो उसमें आपका ग्रुप एक्सरसाइज होने वाला है, इंटरव्यू होने वाला है, यानी कि पर्सनल इंटरव्यू होगा। टोटल आपका 50 मार्क्स का होगा, ग्रुप एक्सरसाइज आपका 20 मार्क्स का होगा, इंटरव्यू पर्सनल इंटरव्यू जो होगा वो 30 मार्क्स का होने वाला है। अब मैं ज़रा एक ये नंबर ऑफ़ चांसेस के बारे में भी आपको बता देती हूँ। जो जनरल का रहेगा, जनरल ई डब्ल्यू एस का 4 नंबर ऑफ़ चांसेस रहेंगे और ओ बी सी का 7 रहेगा, P W D O B C का 7 रहेगा। तो देख लो आप लोग एक बार स्क्रीन में नोटिफिकेशन में आराम से देख लेना। कुछ नहीं समझ में आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ लो। अभी अप्लाई के बारे में भी मैं कैसे अप्लाई करना है, एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिलअप करना है, उस बारे में भी एक वीडियो मैं बनाने वाली हूँ, आप लोग ध्यान से देख लेना, उसे भी गो थ्रू कर लेना। देख लो एग्ज़ाम सेंटर के बारे में। अभी एग्ज़ाम सेंटर जो होगा आपका, जिस जिस भी जगह से, जिस भी स्टेट से आप लोग बिलोंग करते हो, आप लोग देख लेना नोटिफिकेशन में स्टेट वाइज दिया गया है, सारा इन्फॉर्मेशन दिया है एग्ज़ाम सेंटर के बारे में। एप्लीकेशन फ़ीस भी रहेगा, नॉन रिफंडेबल रहेगा जो कि, और सेवन फिफ्टी रुपीज़ होने वाला है एप्लीकेशन फ़ीस आपका, ठीक है।
If you have any doubts, so please let me know in the comment section and I will give you reply as soon as possible. Thanks for watching our video. Please like, share and subscribe to our YouTube channel and bell icon को प्रेस कर दीजिए फॉर मोर अपडेट्स।